सो हेलो एवरीवन, तो आप में से काफ़ी सारे Delhi police head constable ministerial के स्टूडेंट्स हैं इस चैनल पे, तो उनके रिगार्डिंग यहाँ पे ये वीडियो रहने वाला है। यहाँ पे आपके द्वारा जो की जाने वाली कॉमन जो थ्री मिस्टेक हैं, तीन जो गलतियाँ हैं जो कि आप में से 90% से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स कर रहे होंगे, उनके बारे में पे पॉइंट करने वाला हूँ और इनको आपको सुधारना है, कैसे सुधारना है वो भी बताने वाला हूँ। Because अगर अभी आपने नहीं सुधारा तो फिर सुधारने के लिए टाइम बचेगा नहीं, because आपको भी पता है कि अब एक महीना या फिर हो सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे हो तो एक महीने से भी कम का टाइम बाकी हो। और ये मोस्टली जो गलतियाँ हैं वो लास्ट टाइम पे स्टूडेंट्स करते हैं और ये ना करें, नहीं तो फिर आपका सिलेक्शन मुश्किल में पड़ सकता है। क्यों, उसका रीज़न भी साफ़ है, because आप यहाँ पे गलती का जो एरर है ना, वो एरर का आप बोल सकते हो बहुत ही कम मार्जिन है कि आप अगर एरर करेंगे तो आपसे ना जाने कितने स्टूडेंट आगे निकल जाएंगे और आपको ये पता उतनी वैकेंसीज नंबर है नहीं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली गलती जो स्टूडेंट्स करते हैं वो है not summarising what you have read. ये लास्ट का समय है, लास्ट का एक महीना बाकी है और इस लास्ट के एक महीने में आपको चीज़ों को समराइज़ करने का, कौन सी चीज़ें जो भी आपने अभी तक पढ़ा है, चाहे वो मैथ्स हो, रीजनिंग हो, जीएस हो, इंग्लिश हो, कंप्यूटर है, जो भी आपने अभी तक पढ़ रखा है, क्योंकि आपने अभी तक ये मान लो कि आपने मोस्टली चीज़ें कवर कर ली हैं, if not 90%, देखो 100% तो किसी का नहीं होगा, ये चीज़ ध्यान रखना, 100% तो किसी का नहीं होगा और एग्ज़ाम दिन तक नहीं होगा, लेकिन हम ये मान के चलते हैं कि if not 90% तो 80% चीज़ें आपकी हो चुकी होंगी। तो जो भी आपकी हुई हैं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अब बिल्कुल भी नया ना पढ़ो, आखिरी के 10 दिन और 10-15 दिन में नया नहीं पढ़ा जाता, लेकिन अभी आप पढ़ सकते हो, उतना लेवरेज ले सकते हो, लेकिन एटलीस्ट जितना आपने पढ़ा है उसको समराइज़ करने की कोशिश करें। जो भी आपने कहीं नोट्स बनाए थे उनको इकट्ठा करें और देखें कि आपको इसमें क्या-क्या चीज़ें रिवाइज़ करनी है, उसको अलग से उसके नोट्स बनाए, नहीं तो फिर क्या होगा, एग्ज़ाम निकलेगा नहीं, फिर अगले एग्ज़ाम की तैयारी करोगे, जब नोट्स ढूंढोगे तो तुम्हें लगेगा अच्छा ये भी हमने नोट्स बनाए थे क्या, ये तुमने Delhi police head constable के टाइम पे जब नोटिफिकेशन आया आया था, जोश जोश में ये नई कॉपी बनाई थी, ये तो पता ही नहीं था। तो जो भी आपने लिखा है, जो भी आपने नोट्स बनाए हैं, जो भी कुछ है, उसको समराइज़ करना स्टार्ट कर दें कि ये किया है। अगर आप इस चीज़ का वेट करेंगे कि भाई थोड़ा और रुक जाते हैं, थोड़ा और रुक जाते हैं, जब हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, या फिर समराइज़ करने में डर भी लगता है बहुत लोगों को कि इतना सारा है कैसे समराइज़ करें, तो वो डर अच्छा है, बजाय बोलते भी है ना कि it is better to sweat in practice than to bleed in war. तो अभी आप जितना पसीना बहा लेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेटर रहेगा। चीज़ों को समराइज़ करें और जितना ज़्यादा हो सके अब रिवीजन के लिए भी टाइम निकालते रहें। पहले निकाला था नहीं निकाला था मुझे नहीं पता है, लेकिन पहले भी निकाला जाता है और अभी तो और आपका रिवीजन जैसे जैसे टाइम आएगा आगे बढ़ेगा, आपको रिवीजन के लिए ज़्यादा टाइम देना है और जो नई चीज़ें आप पढ़ रहे हो थोड़ा उसको कम करते जाइए। जहाँ पे अगर मान लेते हैं कि आपने कोई आपका जीके का सेक्शन नहीं पढ़ा है, फिर रीजनिंग नहीं पढ़ा है, कोई भी ऐसा सेक्शन है उसको अलग से आने वाले दो वीक आप डेडिकेट कर सकते हो, दो वीक, एक वीक, दस दिन, जिस हिसाब से आपको लगे कि उसमें नीड है, ताकि फिर आपको लास्ट में कुछ नया ना पढ़ना पड़े। तो इसी वजह से एक हफ्ता दस दिन जितना आपको लगे उसमें डेडिकेट करके पूरा उसका जो है निचोड़ निकाल लीजिए। और यहीं से मैं दूसरी गलती पे पिन पॉइंट करता हूँ, that is relying too much on online source. तो आपको लगता है कि सारा कुछ तो ऑनलाइन हो रहा है तो फिर हमें करने क्या ज़रूरत होती है, फिर आपके पास वो आएंगे माइक लेके जो रिव्यू वगैरह करते हैं ना, फिर तुम बोलोगे ऑनलाइन ऑनलाइन सब बेकार है, अपने आप से पढ़ो। मैं सबको यही एडवाइस करना चाहूँगा कि सभी लोग ऑनलाइन ऑनलाइन ना पढ़ें और ख़ुद से पढ़ें, सेल्फ स्टडी से होगा। तो भाई तुम्हें अभी मैं बता रहा हूँ कि सेल्फ स्टडी सही होगा, अब कर लो, ठीक है, ताकि बाद में तुम्हें वो बताना ना पड़े।
क्योंकि ऑनलाइन अगर कोई भी आपको पढ़ा रहा है तो वो आपको एड कर सकता है। अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ी होगी, एक होता है कैटलिस्ट, तो आपके रिएक्शन में कैटलिस्ट है, वो रिएक्शन करवाएगा नहीं तो रिएक्शन आपको करनी होगी, सेल्फ स्टडी आपको करना होगा। कहीं पे भी आपको किसी टॉपिक में दिक्कत आती है तो वो ऑनलाइन सर्च करो, टीचर आपको आस-, आसानी से समझा देगा। और बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं कि भाई इस चैनल पे भी उस चैनल पे जो भी आपको सेलेक्टिव लग रहा है कि भाई इंग्लिश इस चैनल से मुझे पढ़ना है, कवर करना है, मैथ्स उस करना चैनल से प्रैक्टिस करना है, वो आप करो। और जितने नंबर ऑफ एम सी क्यूज़ आप सॉल्व कर सकते हो, चाहे वो मैथ्स और रीजनिंग कोई भी सब्जेक्ट हो, तो उतना आप जीके को तो चलो मैं नहीं बोल सकता हूँ, जीके के भी वैसे आ, किए जाने चाहिए। अगर आपका सिलेबस हो चुका है, नहीं हुआ है तो फिर तुम पहले सिलेबस ही वो चीज़ कवर करो। और जीके बहुत वास्ट है तो उसके पीछे बहुत ज़्यादा भी मत भागना कि भाई ये सब कुछ कवर कर लें। जीके बहुत वास्ट है, जो सेलेक्टिव हैं, जो पी वाई क्यूज़ हैं, मैं भी आपको पी वाई क्यूज़ कराऊंगा जैसे सी एग्जाम से पूछे गए हैं, सी एच एस एल जो लेवल के एग्जाम्स होते हैं, सी एच एस एल हो गया, एम टी एस हो गया, इनके ही पी वाई क्यूज़ मोस्टली आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे, तो भी मैं करवाऊँगा। बाकी अगर आप खुद से कर सकते हो तो वो भी बेटर है। तो इसी वजह से ऑनलाइन जहाँ पे भी पढ़ रहे हैं तो पूरी तरह रिलाई मत करने के नहीं, पूरे जितना भी टाइम है वो पूरा ऑनलाइन में ही जा रहा है, because वहाँ आपका दिमाग चलेगा और दिमाग चलना ज़रूरी है। दिमाग तभी चलेगा जब आप खुद से घर में प्रैक्टिस करोगे, तब। ऑनलाइन में ही पढ़ते रहोगे तो वहाँ पे क्या होता है आपको भी पता है, बीच में डिस्टर्बेंस बहुत होता है और वो एक मोमेंटम बनाना बहुत ज़रूरी, मोमेंटम सेल्फ स्टडी से ही बनता है। मैं ऑनलाइन के लिए मना नहीं कर रहा हूँ, ऑनलाइन बेटर है, बढ़िया है, लेकिन वो एज आपको कैटलिस्ट की तरह एड करना चाहिए आपके प्रिपरेशन को, ना कि बस पूरा प्रिपरेशन आपका वहीं से हो रहा है। और तीसरी यहाँ पे जो मिस्टेक है, that is not analysing the mocks. जो भी आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं, पहली बात तो अगर नहीं दे रहे हैं तो वो भी अपने आप में गलती है, लेकिन मैं उम्मीद कर रहा हूँ क्योंकि मैंने आप लोगों को मॉक टेस्ट दे दिए हैं परमार अकेडमी एप्लीकेशन पे, तो उम्मीद करता हूँ आप लोग मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दिए होंगे। तो जो भी मॉक टेस्ट लगा रहे हैं उसको एनालाइज बहुत अच्छे से करें। जो भी, अब मुझे नहीं पता आप कहाँ से लगा रहे हो, लेकिन अगर परमार अकेडमी से आप लगा रहे हो तो वहाँ पे आपको पूरे हर क्वेश्चन का डिटेल्ड सोल्यूशन मिलता है। सोल्यूशन पे हम अच्छा खासा जो इसी से डालते हैं ताकि उसके आप नोट्स बनाते रहें। पीटीएस की खासियत यही है कि उसमें आपको नोट्स आप बनाएं और उस वही क्वेश्चन आपको डायरेक्टली आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो इसी वजह से जहाँ से भी आप मॉक लगा रहे हैं तो उसको एनालाइज करें कि कहाँ कमी है और उसको अगले मॉक में इंप्रूव करने की कोशिश करें। सभी लोग उससे आपने सुना होगा और ये ट्रू भी है बात, अगर आप ये नहीं करोगे तो फिर मॉक लगाने का कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। जिस तरह आप कोई भी चीज़ पढ़ते हो उसको रिवाइज़ नहीं कर, करते हो तो मतलब टाइम वेस्ट है। उसी प्रकार मॉक टेस्ट तुमने लगा लिया, अगर उसको एनालाइज नहीं किया तो एक तरह से टाइम वेस्ट है। इसी वजह से भले कम लगाओ लेकिन अच्छे लगाओ, ढंग से लगाओ, जो जहाँ पे एग्जाम पैटर्न पे बेस्ड हो और अच्छे से उसको एनालाइज करो। जब ढंग से एनालाइज कर लिया कि हाँ ये मिस्टेक्स मुझे अगले मॉक में नहीं करनी, because analysis में उतना ही टाइम जाना चाहिए जितना आप मॉक टेस्ट लगाने में देते हो, या फिर उससे कहीं ज़्यादा जाना चाहिए, मतलब एटलीस्ट उतना तो जाना ही चाहिए कि आपने कहाँ मिस्टेक की और उसके नोट्स बनाओ भाई सोल्यूशन में जो चीज़ दी हुई है, ठीक है। सोल्यूशन अगर बहुत इररिलेवेंट है तो उस हर चीज़ के नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन जो आपको परमार अकेडमी पे मिलेगा मॉक टेस्ट में वो आपको टू the point exact वही मिलेगा। तो ये थी आपकी जो द्वारा तीन मोस्टली जो आप मिस्टेक्स कर सकते हो, फिर आप में से काफ़ी लोग कर रहे होंगे, तो इन गलतियों को आपको अवॉइड करना है। बाकी आप लोगों की क्लासेस तो चल ही रही हैं, कंप्यूटर आपका अमन सर करवा ही रहे हैं, तो कंप्यूटर आपको वहाँ से हो जाएगा पूरा। इंग्लिश तो पुष्पेंद्र सर ने आपको ख़त्म कर दिया, रिवीजन का समय आ चुका है और वो रिवीजन आपको प्रैक्टिस एम सी क्यूज़ ही करवा रहे हैं, तो वहाँ से आप एम सी क्यू प्रैक्टिस कर सकते हो। लाइव में करना लाइव में करो, नहीं तो रिकॉर्डेड में टू एक्स स्पीड पर लगा के देखो। मैथ्स में कुछ चैप्टर्स बाकी हैं वो आपके दीपक सर ख़त्म करवा रहे हैं, उसके बाद उनका भी तुरंत प्रैक्टिस ही एमसीक्यूज़ ही सॉल्व करवाएंगे। तो जहाँ से भी आप कर रहे हो एमसीक्यूज़ सॉल्व करने पे ज़्यादा जोर लगाओ, नहीं तो फिर पढ़ते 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 टाइम निकल जाएगा और आपको पता नहीं चलेगा आर्ट ऑफ सॉल्विंग एमसीक्यू क्या होता है। वो आपको तभी पता चलेगा जब रियलिटी में आप एमसीक्यूज़ को सॉल्व करोगे। और सिर्फ ऑनलाइन से ही नहीं बल्कि खुद से भी एमसीक्यू सॉल्व करना है। जो मॉक टेस्ट इसी वजह से मैं लगाने के लिए बोल रहा हूँ कि मॉक टेस्ट लगाओगे तब एमसीक्यू कैसे सॉल्व करना है, कैसे ऑप्शन एलिमिनेशन करना है, कैसे सही आंसर तक पहुँचना है जब आ, जब आपको क्वेश्चन का आंसर नहीं आता फिर भी, ये सब आप तभी सीखोगे जब आप खुद से चीज़ों को करोगे। धन्यवाद।